Surds and indices, इसकी करनी एवं घातांक। हम मोहब्बत की आखिरी रस्म होती है जलील होना, मोहब्बत की आखिरी रस्म होती है जलील होना, मैंने मोहब्बत वहां तक निभाई है। भुजंगीलाल है ना, जब आज तो जलील होना पड़ेगा क्योंकि सच्ची मोहब्बत जो की है। तो पिछली क्लास में एक बार क्लियर कर देता हूं, ये surds and indices बहुत हैवी पार्ट है। जो बच्चे पिछली क्लास नहीं लिए होंगे, इसकी पिछली वाली क्लास जो लोग नहीं लिए होंगे या लिए होंगे और घर पर नहीं पढ़ के आए होंगे, तो दोनों समान है। आपने क्लास नहीं लिए हैं और क्लास लिए हैं और तब भी अगर पढ़ के नहीं आए हैं तो आप दोनों समान है। तो आज की क्लास बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, बिल्कुल बाउंस जाएगा। जो बात है मैं क्लियर बोल देता हूं। तो पहले जा करके आपको पिछली क्लास का वीडियो देखना है, तब आपको समझ में आएगी जो सत्य है हमने बता दिया, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने पूरा फार्मूला वगैरह पूरा कॉन्सेप्ट कर दिया था। और आज ये वर्कशॉप है और वर्कशॉप एकदम जीरो से उठाएंगे टॉप तक ले जाएंगे। काफी हैवी वर्कशॉप होगा क्योंकि आप जानते हैं surds and indices थोड़ा हैवी पार्ट होता है। जैसे आपने बोर्ड मास पढ़ा था ना दो पार्ट में, तो बोर्ड मास समझे थे, तो ऐसे आज हैवी हैवी क्वेश्चंस होंगे। और एग्जाम का कोई भी आप प्रिपरेशन करते हैं किसी भी एग्जाम का, उसे कोई मतलब नहीं है, इसके लेवल हमेशा बना के रखिए क्योंकि आजकल इजी क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन लिखिए, एट अपॉन ट्वेंटी सेवन का power minus two by three multiply three का पावर माइनस टू मल्टीप्लाई इलेवन का पावर जीरो। आपको सॉल्व करना है, क्या होगा बोलिएगा कोई भी मत, ठीक है। एकदम जीरो से उठाए हैं और इसको टॉप तक ले चले। सौरभ थोड़ा बोल दीजिए कि साउंड कम कर दें क्योंकि आवाज क्लास में जाती है। एकदम जीरो से उठाएंगे, समझ गए, छोड़ दीजिए। एकदम जीरो से उठाएंगे, एकदम टॉप तक ले चलेंगे। कितना आंसर आया? वन बाय फोर। एक बार मैं क्लियर करता हूं, देख लीजिए, जिनको दिक्कत हुई ध्यान से देखिए, ठीक है। पावर क्या है? माइनस में है, और पावर क्या है? भिन्न में है, फ्रैक्शन में है। तो मैंने पहले ही कहा था कि जब पावर फ्रैक्शन में हो, भिन्न में हो, तो पहला काम क्या है आपको, ये नीचे वाले नंबर को काटना। और ये कटेगा कहां से? तो यहां से। ये कटेगा कहां से? तो यहां से कटेगा। इसको क्या लिख सकते हैं? टू बाई थ्री का होल क्यूब।
कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा इसके ऊपर। अब पहले से ऑलरेडी पावर क्या है, माइनस टू बाय थ्री। अब यहाँ पे थ्री का पावर माइनस टू है, तो पावर अगर माइनस में है, मैंने आपको क्या बोला था कि पावर को पहले प्लस में करना पड़ेगा, तो प्लस में करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नंबर को पलट देंगे, तो थ्री का उल्टा क्या हो जाएगा, वन बाय थ्री। और ये तो कुछ नहीं है, किसी भी नंबर का पावर अगर जीरो हो तो उसका वैल्यू क्या होता है, वन। ये तो डरा रहा है आपको, बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, आपको भुजंगी लाल समझ रहा है। अब भुजंगी लाल बन नहीं जाना है, है ना, ये कुछ नहीं है। अभी काट दीजिए थ्री। अब देखिए टू बाय थ्री का पावर कितना हो गया, माइनस टू, ये कितना हो गया वन बाय नाइन। अब पावर माइनस में है, पावर माइनस में है तो नंबर को पलटना पड़ेगा, तो टू बाय थ्री का उल्टा क्या हो जाएगा, थ्री बाय टू का पावर टू हो गया वन बाय नाइन। अब ये क्या हो गया, थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का square four, one by nine, nine से नाइन कैंसिल हो गया, बच गया कितना वन बाय फोर। ये मुझे सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी क्योंकि मैंने पिछली क्लास में पूरी चीज़ें बता दी थी, लेकिन आज मैंने एक क्वेश्चन इसलिए सॉल्व कर दिया है, भाई किन्हीं का लेवल बहुत ख़राब होगा, वार्म अप नहीं हुए होंगे, ऐसा होता है, इसलिए ठीक है। 2024 जो क्या है वो आप जानते हैं, आपका ड्रीम प्रोजेक्ट होना चाहिए। यस, नौकरी मिले चाहे नहीं मिले, अपने परिश्रम में कभी चूक मत करना, अपने परिश्रम में कभी चूक नहीं करनी है। अगर ये नहीं करोगे ना तो नौकरी मिल ही जाएगी, देर और सवेर, जितनी देर से आएगी उतनी दुरुस्त होके आएगी, समझिए ना। इसलिए अपनी मेहनत में कभी कमी नहीं करनी है, ईमानदारी से पढ़नी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए अगला, 125 अपॉन में 216 का power minus one by three multiply thirty six upon में ट्वेंटी फाइव का power minus one by two multiply one upon two का पावर माइनस टू। सॉल्व करना है आपको। वन से लेकर के ट्वेंटी वन तक का क्यूब याद है ना, मैंने बोल दिया था। आ, एक से लेकर के थर्टी टू तक का स्क्वायर याद रखने के लिए। देखिए बना के पाँच पाँच दस दस सेकेंड का मैं टाइम दूंगा। बोलना कोई भी नहीं है, मैं खुद पूछूंगा, मुझे सबको लेके चलना है। आह, कितना आंसर आया? फोर। क्लियर है सबसे, एकदम सही है, मुझे बनाने की जरूरत अब नहीं है इसका। कितना आंसर आएगा? फोर आएगा। अगला क्वेश्चन लिखिए, नेक्स्ट।
Eight upon one twenty five का power minus four by three multiply eight का power two by three, eight का power two by three multiply five का power minus one multiply two का पावर जीरो। घबराइए मत, ऐसे ही क्वेश्चंस देते हैं, हर तरह के क्वेश्चन देते हैं, इजी से इजी। और अगर हकीकत में देखा जाए तो ये सब क्वेश्चंस बहुत ही इजी है, ये हैवी क्वेश्चन ही माना जाता है, देखने में आपको भारी लग रहा है, या हो सकता है कि आपका लेवल कमजोर हो। जब इंसान का स्तर खराब होता है ना, अच्छी अच्छी चीजें बाउंस जाती है ब्रेन से, काम नहीं करता है, तो ऐसा भी होता है। तो चीजें जाननी है। नीचे वाला क्वेश्चन बना लिए है, कितना आंसर आया क्वेश्चन? वन ट्वेंटी फाइव, एक सौ पच्चीस, थर्टी। हम्म, सैया भइल हवलदार अब डर काहे का, हैं? अब ये से गड़बड़ी। One twenty five upon four, yes that's the right answer. एक सौ पच्चीस बट्टे चार। इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा? एक सौ पच्चीस बट्टे चार, वन ट्वेंटी फाइव अपॉन में फोर। खैर जिनको दिक्कत हो रही है आंसर नोट करते जाइए और घर पे जाके देखिएगा। सफलता का जन्म जो है वो घर से होता है, क्लास लेने से कुछ नहीं होता है। पूरे हिंदुस्तान के बच्चे क्लास कहीं ना कहीं लेते ही हैं, जिसको जहां जचता है वो कोचिंग ज्वाइन कर लेता है, लेकिन पूरे हिंदुस्तान के बच्चों को नौकरी नहीं लग जाती है। नौकरी इसी को लगती है जो क्लास के साथ साथ ईमानदारी से घर पे मेहनत करता है। क्लास सार्वजनिक होता है, सफलता व्यक्तिगत होती है। क्लियर है? अब अगला क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। 64 का power two by three multiply two का पावर माइनस वन डिवीजन एट का पावर ये जीरो है, इस पूरे का होल पावर माइनस हाफ है, वन की minus one by two division one by two का पावर माइनस वन। आप सॉल्व करके देखिए, आज की क्लास में पहले बोल दिया हूं कि आज मोहब्बत की आखिरी रस्म है जलील होना, और आज जलील होना पड़ेगा। पहले आते ही मैं एक शेर पढ़ दिया था, इसलिए इसको समझना था कि आज भाई जब कोई चीज़ें टफ होती है तो उसको देखना पड़ता है, ईमानदारी से पढ़नी पड़ती है। अब देखिए एक बार मैं भी क्लियर कर देता हूँ उस क्वेश्चन को बिना समय गवाए, क्योंकि आज बहुत क्वेश्चन है। आज तो अभी आप कल्पना नहीं कर सकते कहाँ तक जाएगा, अभी आप कल्पना नहीं कर सकते कहाँ तक जाएगा आज की क्लास, कितना ये डीप जाएगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले 64 का पावर टू बाय थ्री, पावर माइनस में तो नहीं है, है ना, तो सिर्फ आपको क्या करना है, थ्री काटना। 64 का पावर टू बाय थ्री, तो आपको काटना क्या है, ये थ्री को काट दीजिए, तो क्या करेंगे, नीचे वाले से काटेंगे तो कितनी बार बोला हूं, तो इसको क्या लिख सकते हैं आप, फोर का पावर थ्री का पावर टू बाई थ्री लिख सकते हैं इसको। अब ये है मल्टीप्लाई टू का पावर माइनस वन, तो टू का पावर माइनस वन मतलब क्या, हाफ, कोई दिक्कत तो नहीं। नंबर को पलटेंगे तो टू का उल्टा होगा वन बाई टू, पावर प्लस में हो जाएगा, वन का पावर, इसका पावर वन, तो कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। ये तो आपको डरा रहा है, बारह बोला ये बेवकूफ बना रहा है। एट का पावर जीरो कितना हो गया, वन, वन को किसी से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, वही नंबर होगा ना, तो इसका तो कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, ये पावर क्या है, माइनस वन बाई टू। अब है यहाँ डिवीजन, अब यहाँ पे वन बाई टू का पावर क्या है, माइनस वन, तो नंबर पलट देते हैं टू बाई वन, तो पावर क्या हो जाएगा, वन। क्लियर है। अब यहाँ थ्री से थ्री काट दीजिए, तो यहाँ कितना हो गया, चार चौका सोलह, मैं डायरेक्ट काट दूं, फोर का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन को टू से काटेंगे तो कितना हो जाएगा एट, तो एट का पावर क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू। यहां तक पहुंचे आप, पहले यहां तक पहुंचे, क्लियर है ना। अब है क्या यहाँ पे डिवीजन टू, अब पावर क्या है माइनस वन बाई टू। अब यहां आपको ध्यान से देखना है, तो आप गौर करो यहाँ पे, पहले पलट देते हैं इसको, क्योंकि पावर है आ, क्या कहते हैं कि वन बाई टू, ये तो मान लीजिए अगर यहाँ इसको कर देते हैं टू का पावर थ्री, तो ये तो कटता नहीं है, ये तो मान लीजिए इसको टू का पावर थ्री, क्योंकि नीचे वाले को काटना है, ये तो कट नहीं रहा है। तो अगर हम इसको सिर्फ ऐसा करें, या तो ऐसा कर सकते हैं इसको कि मैं डायरेक्ट लिख दूं इसको, रूट का पावर, रूट एट का पावर माइनस वन आएगा, लेकिन थोड़ा समझाना है इसको, रुक जाए, ऐसे आप इसको लिख सकते हैं। नंबर को पलट दे डायरेक्ट, नंबर को पलटेंगे पावर क्या हो जाएगा प्लस में, ये कर दूं ना, तो चलिए चलिए पहले ये आप समझ लीजिए, वन बाई एट का पावर कितना हो गया हाफ, डिवीजन क्या हो गया टू। अब आप गौर करो, पिछली क्लास में बताया था किसी नंबर का पावर हाफ होगा, इसका मतलब क्या हो गया, इसका रूट लग जाएगा, इसका मतलब क्या हो गया root under one by eight division two. ये मामूली प्रश्न नहीं है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सही बोला था कि जबरदस्त क्वेश्चन है। अब ये क्या हो गया वन, तो वन का क्या हो जाएगा वन और रूट एट और डिवीजन टू।
है ना। तो अभी क्या हो गया वन बाय एट, और डिवाइड करेंगे तो टू का उल्टा कितना हो जाएगा वन बाय टू, ये तो रूट एट है ना, क्लियर है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा one upon two root eight, eight को भी क्या लिख सकते हो टू रूट टू, इसका आंसर क्या हो जाएगा one by four root two. अब रूट हटा सकते हो, यहाँ तक समझो, रेशनलाइजेशन बात की बात आई बात समझ में। जिनको दिक्कत होती है नोट कर लीजिए, जो सत्य है मैं पहले वही बताऊं, क्वेश्चंस इसमें इजी नहीं होते हैं, हैवी क्वेश्चंस होते हैं कुछ। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, वो ऑप्शन के ऊपर निर्भर करता है कि वहाँ क्या दिया है, तो रूट में ही दिया था इसलिए मैंने ऐसे ही रख दिया। और कभी कल ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ नीचे में रूट नहीं हो, तो फिर आपको ऊपर नीचे क्या करना पड़ेगा, रूट टू से रूट टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसको एक स्टेप और बढ़ा सकते हैं इस आंसर को, इस आंसर को जहां इसे यहाँ पे आया ना one upon four root two, अब आप ऑप्शन में देख रहे हैं तो आपको आंसर मैच ही नहीं करेगा वहां पे। अब आप ऑप्शन में जो देख रहे हैं तो इसका मान लीजिए इसका ऑप्शन ऐसे नहीं रहता है, कभी कल नीचे से रूट हटाया रहता है, आ रही है बात समझ में। तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, रूट टू रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा रूट टू और नीचे में क्या आ जाएगा एट। ऐसे भी ऑप्शन हो सकते हैं, कुछ चीजों का ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। यही सब चीजें ना परेशान करता है, बेसिक छोटी छोटी चीजें ही परेशान करती है आपको। आप इंग्लिश पढ़ेंगे तो इंग्लिश में आपको टेंस थोड़ी परेशान करेगा, गलत सोचते हैं आप टेंस पर। आपको परेशान कौन करेगा, नाउन। परेशान कौन करेगा, एडजेक्टिव। आपको परेशान कौन करेगा, एडवर्ब, क्योंकि उसी से मिलकर टेंस बनता है। आपको यही सब चीजें नहीं आ रही तो आपको प्रॉब्लम आएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा एक सेंटेंस में एडवर्ब क्या है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि एक सेंटेंस में नाउन क्या है। आप सिर्फ नाम जानते हैं, the name of anything is called noun, noun उतना ही नहीं है, जब कॉम्पिटिटिव पढ़ेंगे तब पता चलेगा नाउन है क्या। तो वही चीज प्रॉब्लम करता है, तो आपको नहीं टेंस समझ में आता है, वह समझ में नहीं आता है। परसेंटेज में कुछ थोड़ी होता है, तो प्रॉब्लम होती है कि उसको डाटा है, उसमें जो चीजें हैं उसको आप समझो नहीं पाते हैं, कलेक्ट नहीं कर पाते हैं, बात को नहीं समझ पाते हैं। एक गाय साढ़े छह हजार में बेची गई तो साढ़े बारह परसेंट का लॉस हुआ, तो आप तो समझ तो गए कि तरीका ये है निकालने का, लेकिन अब निकालो कैसे, साढ़े बारह परसेंट को तोड़ना ही नहीं आ रहा है, ये प्रॉब्लम हो जाती है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन बना के देखिए, नेक्स्ट एट का eight square multiply five one two, eight square multiply five one two, इस पूरे का होल पावर टू का टू बाई फाइव, इस पूरे का होल पावर कितना है two upon five, division one by sixteen का पावर माइनस टू। सॉल्व करके देखिए, घबराइए मत।
बन गया है। चलिए दस सेकंड का और लीजिए टाइम। One by four clear है सबसे? देखो अब देखो लॉजिक लगा हुआ है, आप यहाँ पे ध्यान समझो, मैं एक बार हाईलाइट कर देता हूँ। देखो यहाँ पे क्या दिया है, टू बाय फाइव, तो ये तो फाइव कटेगा ना, जब भी पावर फ्रैक्शन में रहेगा, भिन्न में रहेगा, तो नीचे वाला कटेगा, नीचे वाला कटेगा कहां से, तो जो अंदर में डाटा दिया हो वो ऐसा बना के दिया रहा था, पिछली क्लास में ये सिखा दिया था, मैंने बोला था कि पिछली क्लास को बहुत बढ़िया से, तो आपको फट से पकड़ लेना चाहिए ये एट का स्क्वायर है तो ये क्या होता है, एट का क्यूब नहीं होता, एट का क्यूब पांच सौ बारह। अब आपको एट का क्यूब ही याद नहीं है तभी पटक देगा एग्जाम में, सब पटकेगा नहीं, पटकान पटकेगा, तो आपका माथे नहीं काम करेगा, तब कहां से माथा काम करेगा। जो चीजें नहीं पता होती है वो जल्दी से चीजें नहीं होती है, आपको पता ही नहीं है। अब ये क्या है, कुछ था ही नहीं, इसको डायरेक्ट क्या लिखते हैं आप, एट का पावर फाइव। अब ये पहले से ही पावर क्या था, टू बाय फाइव, अब इसमें था क्या, ये कट गया, एट का स्क्वायर कितना हो गया, चौंसठ, पूरा सॉल्व कर दिया, कितना आ गया, सिक्सटी फोर। अब यहाँ पे डिवीजन था तो डिवीजन, लेकिन पहले आप यहाँ ठीक कर लो, वन बाई सिक्सटीन है, पावर क्या है, माइनस टू, तो पहले नंबर को पलट दो, तो नंबर को पलटोगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का स्क्वायर हो जाएगा ना, पलटोगे तो सिक्सटीन का स्क्वायर। अब फट से ये नहीं कि सिक्सटीन का स्क्वायर दो सौ छप्पन आता है, मजा आ रहा है, जिसकी जहां जरूरत नहीं उसको नहीं लेना है, जिसकी जहां जरूरत हो नहीं हो उसको नहीं लेना, आता भी है तो रुक जाओ। यहां जा, यहां से जा रहे हो ताजमहल देखने के लिए, यहां से जा रहे हो ताजमहल देखने के लिए, है ना, और बगल में यमुना नदी मिल गई, तैरना आता तो पहले छलांगे लगा दोगे ना, छलांग लगा देते हैं। जा रहे हो ताजमहल, छलांग लगाने की क्या जरूरत है, तैरने के लिए आए हो तो जा रहे हो ताजमहल देखने, ताजमहल देखो ना, आता है तो क्या, बहुत कुछ लोगों को आता है। जहां जिसकी जरूरत पड़े, यही छोटी छोटी चीजें आपको आगे सिखाएगा, मैं अभी के लिए नहीं बोल रहा हूं। जब आप मैथ में डीप मोड में जाएंगे, यही सब परेशान करता है, बच्चे को हाथ चुलचुलाते रहता है, माइंड बोलते रहता है, बोला कहीं का आता तो है तुमको सोलह का स्क्वायर क्यों लिख रहा है दो सौ छप्पन, जैसे ही दो सौ छप्पन लिखोगे फंस जाओगे, क्यों काटना है आगे देखो। तो कोई भी डाटा को नीचे खींच के लाना है, जिसको क्या लिखोगे चौसठ, और डिवीजन का मतलब क्या होता है अपॉन, तो सोलह के स्क्वायर दो सौ छप्पन नहीं, क्या लिखेंगे सोलह गुने सोलह। ये होता है बुद्धि, आदत अच्छी बनाइए, खराब चीजों का भी आदत मत बनाइए। अब क्या हो गया, सोलह चौका चौसठ, चार से चार, तो कितना आ गया आंसर? वन बाई फोर। देखो कितना, अगर यहाँ दो सौ छप्पन लिख देते तो आपको परेशानी हो जाती काटने में। चलो ये छोटी चीज है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये आदत रही तो हर जगह आप स्क्वायर को, कभी भी एक चीज ध्यान से सुन लेना, अभी आप बेसिक सीख रहे हैं, किसी क्वेश्चन को बना रहे हो, अगर बीच में कभी भी डाटा हैवी आता है, आज जैसे मान लीजिए कहीं आपको आ गया कि 19 का स्क्वायर, आपको मान लीजिए आपको ये आता है, सपोज है तो मान लीजिए आपको आता है तीन सौ इकसठ होता है, थ्री सिक्सटी वन, कहीं जरूरत नहीं है इसको तो लिखना मत, इसको नीचे खींच के लेके आना, नीचे खींच के लाना, लास्ट में डाटा को रखा जाता है, पूरा ओपन करके रखा जाता है, छिटपुट करके, ताकि जो कटेगा वो काट देंगे आसानी से, और उसके बाद हम रख देंगे। बोर्ड मास में सिखाया था कि नहीं सिखाया था, फट से कोई कोई चीज को ये ध्यान रखिए, नहीं तो वही दो चीजें करता है। अगर आप में बीच में कहीं किसी डाटा को मल्टीप्लाई करके रख दिए तो इतना हैवी नंबर आ गया, फिर लास्ट में उसको आपको आके काटना पड़ेगा, तो वही परेशान कर देगा। एग्जाम बहुत बुद्धि से क्रैक करनी पड़ती है, अगर आपने कहीं भी गलती कर दी थोड़ी सी तो लेने के देने पड़ जाएंगे, क्योंकि टाइम बहुत कम रहता है, माइंड ब्लॉक मोड में रहता है एग्जामिनेशन हॉल में। तो जो चीजें आप सीख के गाते हैं वही चीज वहां करते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बना के देखिए, नेक्स्ट। यहां तक क्लियर है ना, कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए अगला बेहतरीन क्वेश्चन है, ये बनाइए पहले अभी आप। एटी वन अपॉन सिक्सटीन का power minus three by four, eighty one upon sixteen का power minus three by four, multiply curly bracket open कर लीजिए, twenty five upon nine, twenty five upon nine का power minus three by two, का power minus three by two, division, division five by two, five by two का power minus three, five by two का पावर माइनस थ्री। आपको सॉल्व करना है इसको। अगर ये सॉल्व कर लिए क्वेश्चन तो अभी तक आपका ओके है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और मैं टाइम देता हूं आपको दस बीस सेकंड का, आप आराम से बनाइए। और जिनका लेवल कमजोर है उनको नहीं बन रहा होगा, ये मैं जानता हूं, तो एकदम आप बैलेंस रखें और देखें कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। आने वाले समय हमको बनाना है, दूसरा भी कोई आपके पास विकल्प नहीं है। अगर आप कमजोर हैं तो थोड़ा पेशेंस रखिए, धैर्य बनाना सीखिए।
कितना आंसर आया? वन। क्लियर है सबसे? एकदम सही है, वेरी गुड। इसका आंसर कितना आएगा? वन आएगा। अब मुझे बताओ जिनको नहीं बना, बनाना है कि मैं छोड़ दूं? अब अगर मैं छोड़ दूंगा that would be better for you, क्योंकि अब ये देखो कि इतने सारे स्टूडेंट्स बनाए हुए हैं, आपसे क्यों नहीं बना? सब तो अभी सीखा है, अभी क्लास लिया है, है ना, आपसे क्यों नहीं बन रहा है? तो कहीं ना कहीं आपको पता चलेगा कि हमारे अंदर कमी है, पढ़ते नहीं है ध्यान से, घर पे ज़्यादा मजा लेते हैं, वैलेंटाइन डे की तैयारी में लगे हुए हैं अभी, ऐसा भी हो सकता है। तो अगर आप घर पे ले जाइए, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लीजिए। क्या बताओ, बताओ, जब सब बना लिया, सब तो लगभग बना ही लियो, तो देख लो इसका आंसर कितना आएगा, वन आएगा। फिर भी दिक्कत होगी नेक्स्ट क्लास में पूछ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप घर पे ले जाइए खुद की। जब, जब कोई चीज सीख लेते हैं ना तो खुद पे विश्वास कीजिए, खुद को प्रैक्टिस कीजिए, उसको समझ। क्लियर है? अगला क्वेश्चन एक और, नेक्स्ट 64 का power two by three. Next question है 64 का power two by three multiply two का power minus two division eighty, division eighty, eight zero. इस पूरे का होल पावर हाफ है, इस पूरे का होल पावर हाफ है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, का पावर हाफ है। इसका मैं ऑप्शन भी देता हूं क्योंकि इसके ऑप्शंस थोड़े अच्छे हैं। रूट फाइव बाई थ्री पहला ऑप्शन, सेकेंड ऑप्शन जैसा एज इट इज आया हुआ है ऑप्शन मैं इसलिए दे रहा हूं, थोड़ा अच्छा ऑप्शन है इसलिए। रूट फाइव अपॉन में टेन, रूट फाइव अपॉन में टेन, सेकेंड ऑप्शन है आपका two root five, five root five. ये इसके ऑप्शन हैं, जैसा आया हुआ था एज इट इज मैं आपको दिया। देखिए बना के बना लिए है, क्या बात, बहुत बढ़िया जी। अब बताइए तो कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन सी, यानी कि ऑप्शन सी। आप बताओ, ऑप्शन बी सेकेंड ऑप्शन। चलिए एक आया है सी, एक आया है बी, और पहला और चौथा पुकार रहा है, पहला और चौथा पुकार रहा है, मेरा दिल ये पुकारे आजा, अपने गम के सहारे आजा। मैं दुनिया में सब कुछ देख सकता हूँ, अपने छात्रों के चेहरे पे, छात्र या छात्राएं के चेहरे पे मैं सिकन नहीं देख सकता। सिकन मतलब तनाव, उदासी। लेकिन मैं क्या करूं, मैं मजबूर हो जाता हूं। मैं जो कहता हूं आप नहीं करते हैं, तो मैं क्या कर सकता हूं। मैं तो चाहता हूं आपके अंदर घुस जाऊं जिन बन के, मैं साथ जाऊं एग्जामिनेशन हॉल में। दस सेकेंड का और टाइम लीजिए, कोई दिक्कत नहीं।
ये ऑप्शन में इसलिए दिया ना, कुछ बात है, जब आप आंसर निकाले होंगे ना तभी आपका ऑप्शन मैच नहीं कर रहा होगा, तभी तो इसलिए कुछ रीजन है ना। जैसे मैं ऑप्शन नहीं देता हूँ, ऑप्शन में विश्वास नहीं रखता, खुद पे विश्वास रखिए। और कभी भी ध्यान रखना ऑप्शन को देखना भी मत, ये तो अभी अच्छा ऑप्शन है इसलिए मैं आपको दे दिया हूँ। एक बार में एग्जैक्ट आंसर निकालने की कोशिश कीजिए, जो मैच करे वो मैच करवाइए। सुविधाएं इंसान को कमजोर बना देती है, कभी भी ऑप्शन कभी मत देखना मैथ के अंदर, ये ध्यान रखना खुद पे। क्यों? क्योंकि ऑप्शन पर जब डालो ना डालोगे ना तो निगेटिविटी आएगा, क्योंकि वो सिमिलर रहता है, आपको गलत भी आंसर निकलेगा, हम लगेगा हमारा सही है, धर से मार दोगे ठीक, ऐसा कभी मत करना, इसलिए मैं ऑप्शन नहीं देता हूँ। इसलिए इस क्वेश्चन को मैं टैप करवा के यहाँ नहीं डाल रहा हूँ, ये ये भी रीजन है कि मैं बोलूँ आप साथ ही सुनो और लिखो, इससे इमेज बनती है। यहाँ पे सीधे मैं क्वेश्चन ला दूँ ऐसे तो मैं ऐसे बकलोल टाइप बैठा रहूंगा यहाँ, आप लिखते रहो, उसमें आपका नुकसान हो गया क्योंकि मैं क्वेश्चन बोल नहीं पाया था, आप डिजिट नहीं सुन पाए, लैंग्वेज नहीं सुन पाए। टीचर को उसमें फायदा होता है कि यहाँ ला दिया टू रूट फाइव, यानी कि third option, second option, yes second option is the right answer of this question. अब बताओ मैं बनाऊं इसको कि छोड़ दूं? क्लियर है? ठीक है ना? तो चलिए बहुत बढ़िया जी, कोई दिक्कत नहीं ना? देख लीजिए, जहां दिक्कत हो मुझे पूछ लीजिए। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए। 16 का पावर 0.16, 16 का पावर 0.16 मल्टीप्लाई 2 का पावर 0.36, आपको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं देख लीजिए, हर तरह के क्वेश्चंस आते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन है। 16 का पावर 0.16 मल्टीप्लाई 2 का पावर 0.36, ठीक है। और जिनको भी दिक्कत हो रही है एक बार बेसिक मैथ की क्लास आप और ले लेना, बेसिक मैथ की क्लास एक दो बार लेनी भी चाहिए, ठीक है ना। मैं इवनिंग 10 दिन बाद स्टार्ट करने वाला हूँ, ये तो बैच अब स्टार्ट हो जाएगा, तो फिर इवनिंग बेसिक मैथ की क्लासेस चलती रहती है, ठीक है। आपको कोई छूट है, आपको दोबारा पेमेंट नहीं करना है। आप ये मत सोचिए कि सर बार बार बुला रहे हैं हवेली पे, हवेली का चार्ज कहीं ज़्यादा तो नहीं लेंगे बाद में। हाँ, बाद में एक घर पे जो है लिफाफे में आया, बेसिक में 4 बार क्लास ली वो 40,000 रुपया एक साल बाद, नहीं तो लोन वाली बात नहीं यहाँ पे। ये आपको हमारी तरफ सुविधा है, आप कितनी बार भी क्लास ले सकते हैं, कोई चार्ज नहीं है बेसिक मैथ का, ठीक है। एक दो बार लेनी भी चाहिए, थोड़ा ये हार्ड होता है, लेकिन जितनी बार आप भी ले रहे हो पहले परफेक्शन दो। अभी दस परसेंट समझ में आ रहा है, बीस परसेंट समझ में आ रहा है, पॉजिटिव साइन लाओ, फिर दूसरी बार लोगे चालीस परसेंट, तीसरी बार लोगे पचास, कमजोर हो तो क्या करोगे, यही होगा। देखिए इसको मैं क्लियर कर देता हूं एक बार, आप समझना, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है लेकिन ये आपको बहुत कुछ सिखा के जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लाई। तो अब देखो हमारे पास ना कुछ रूल्स होते हैं मैथ में, कुछ रूल्स हैं मैथ में, कुछ रूल्स हैं और बहुत सारे बेरूल हैं, इसलिए मैथ खतरनाक होता है। अगर मैथ में सारी चीजों का रूल होता रहता ना तो मैथ बहुत आसान होता है, लेकिन मैथ में कुछ ही चीजें रूल है। जैसे आप देखो, मैं आपको समझाता हूं, आपको भी बेसिक मैथ में पढ़ाया था कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का क्या होता है फार्मूला, आपको पता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला होता है, ए प्लस बी के होल क्यूब का फार्मूला होता है, नहीं होता है? आप ए प्लस बी के पावर टेन का फार्मूला देखे हैं कहीं? देखे हैं आप? इतना तक मैथ पढ़े होंगे, कहीं देखे हैं? समझिए, मैथ प्योर समझने की चीज है, मैथ को यहाँ छापिए, रटिए मत। ए प्लस बी का पावर टेन का कहीं फार्मूला देखे हैं? नहीं। लेकिन आपको ए प्लस बी के पावर टेन का भी क्वेश्चन पूछिएगा जब अलजेब्रा में पढ़ोगे एडवांस मैथ तब, तो तब क्या करोगे? तब दिमाग लगाओगे। हर चीज का फार्मूला नहीं होता है, फार्मूला सिर्फ बेस के बनते हैं। अब आपको जो उससे ज्यादा जो कोई चीजें पूछ रही है तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, इसको यूज करना पड़ेगा। आई बात समझ में? अब यहां पे आप देखो तो यहां पे बीच में क्या दिया हुआ, आप ध्यान से देखिए, मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई का तो रूल है आपके पास, अगर मल्टीप्लाई दिया हुआ है तो इसका तो रूल है कि अगर बेस इक्वल हो तो पावर को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे। तो मल्टीप्लाई तो है लेकिन बेस इक्वल तो नहीं है, नहीं बेस इक्वल है तो बेस इक्वल कर दो, अगर बेस इक्वल नहीं है तो बेस इक्वल करो, रूल पे है तो रूल पे फोकस करो। तो क्या होगा, 16 को क्या लिख सकते हो, 2 का पावर 4, इस 2 को तो कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन 16 को तो खुद ही टूटा हुआ, 2 को आप क्या तोड़ोगे, लेकिन 16 को तो तोड़, यही चीज रूल फॉलो करो, छोटी छोटी चीज समझने लगोगे अपने आप की करना क्या है। मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई का एक रूल है ना आपके पास कि मल्टीप्लाई में अगर बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड करेंगे, बेस इक्वल नहीं दिया हुआ तो बेस इक्वल कर दो, बेस इक्वल करो तो 2 का पावर 4, अब पहले से क्या है 0.16, इसे इतना खींचना मत वहां एग्जामिनेशन हॉल में, इसे अभी मैं समझा रहा हूं, बहुत शॉर्ट करना है इसको। 2 का पावर 0.36, अब ये क्या हो गया, 2 का पावर, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 64 हो जाएगा, यानी कि 0.64 मल्टीप्लाई 2 का पावर 0.36, ठीक है। अब ये बेस इक्वल हो गया तो पावर को ऐड कर दीजिए, तो 2 का पावर 64 पैसा और 36 पैसा है ना, 64 पैसा और 36 पैसा, तो मैं डायरेक्टली लिखूं 1 रुपया, तो 2 का पावर 1 यानी कितना आ गया आंसर, 2। नोट कर लीजिए जिनको दिक्कत हुई इस क्वेश्चन, क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन लिखाओ, नोट कर लीजिए। अगला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हटाओ उसको। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन, सिक्सटीन का power three by two plus sixteen का power minus three by two, आपको सॉल्व करना है। It's a very very important question. Sixteen का power three by two plus sixteen का power minus three by two. बोलिएगा कोई भी मत जब तक मैं नहीं पूछूं। देखिए एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ। अच्छा कोई आप ले आप दस सेकेंड और टाइम लीजिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स अच्छे हैं, उनको ग्रिपिंग करती है तो कोई दिक्कत नहीं। अब मैं एक बार क्लियर करूं, चलिए देखिए अब ध्यान से देखना है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या है, प्लस, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, प्लस, है ना। बच्चा वहां देखता है प्लस, उसको लगता है धो, धोखा हो गया है एसएससी से, दारू उरू पी के बनाता होगा, क्वेश्चन सेट करता होगा, या बीवी से झगड़ा करके आ गया होगा। तो प्लस कहाँ से आएगा सर, तो मल्टीप्लाई और माइनस सिखाया है, उसको मल्टीप्लाई समझ धड़ाधड़ काट दिया, इसको काट करके आंसर मार दिया जीरो। पहला ऑप्शन रहेगा जीरो, ज्यादा होशियार निकला तो पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन रहता है वन, ना तो जीरो इसका आंसर है ना वन आंसर है इसका। यहाँ पे दिया क्या है, प्लस। अभी मैं क्या सिखाया था कि हर चीज का फॉर्मूला नहीं होता है, तो आपके पास फॉर्मूला किसका है, मल्टीप्लाई का और डिवीजन का। मैं लिखाया हूं ना कि मल्टीप्लाई में अगर बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड करेंगे और डिवीजन में पावर को माइनस करेंगे, लेकिन प्लस में देखो तो मैं लिखाया हूं प्लस का फॉर्मूला लिखाया हूं, मैं ऐसा फॉर्मूला लिखाया हूं कि ए का पावर एम और प्लस ए का पावर एन का कोई फॉर्मूला है, प्लस का नहीं लिखाया हूं मैं। तो जिस चीज का फॉर्मूला नहीं होता है तो उसमें क्या करना पड़ेगा, आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, तब आपको तोड़ना पड़ेगा। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? हाँ, ये क्वेश्चन सब में कुछ नहीं है, लेकिन आपको ये मैथ सिखा के जा रहा है, ये तो बन ही जाएगा, ठीक है। अब आप इसको क्या करोगे, क्योंकि मल्टीप्लाई तो है नहीं, प्लस है, अगर यहाँ प्लस और माइनस हो तो आपको कैसे बनाना पड़ेगा, फोर्टीन सिक्सटीन को क्या लिखोगे, फोर का स्क्वायर थ्री बाई टू, क्योंकि नीचे वाला तो काटना है पहले ना, यहाँ टू है, यहाँ टू का पावर फोर मत कर देना, तो यहाँ फोर आ जाएगा, खैर फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, लेकिन जितना है उतना ही लाओ, नीचे वाले काटने का रखना। प्लस यहाँ पे इसको भी प्लस ठीक करते हैं, तो क्या हो गया, ये फोर का स्क्वायर का power minus three by two, two से टू कैंसल, फोर का क्यूब मैं डायरेक्ट लिखूं सिक्सटी फोर, फोर का क्यूब लिखूं सिक्सटी फोर, कोई दिक्कत नहीं ना, आता है ना फोर का क्यूब, ठीक है। प्लस ये भी कट गया, अब क्या हो गया फोर का पावर माइनस थ्री, तो मैं डायरेक्ट लिख दूं इसको वन बाई फोर का पावर, क्योंकि नंबर पलटेंगे तो वन बाई फोर का होल क्यूब, तो मैं डायरेक्ट लिख दूं वन बाई सिक्सटी फोर हो जाएगा। अब सिक्सटी का सिक्सटी फोर का स्क्वायर, अब याद करो वो दिन जिस दिन मैं एक से लेकर के एक हजार तक का स्क्वायर निकालने की ट्रिक सिखाई थी, इसी दिन के लिए सिखाया था, ठीक है। तो चौसठ का स्क्वायर क्या होता है चालीस छियानवे, four zero nine six, four zero nine six, तो चौसठ का square four zero nine six plus one कितना हो गया four zero nine seven upon में सिक्सटी फोर, ये इसका आंसर है। नोट कर लीजिए और अगला क्वेश्चन बना के देखिए धड़ाक से, इसको पहले नोट कीजिए। क्लियर है? अगला क्वेश्चन लिखाओ, लिखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। 81 का पावर थ्री बाई फोर माइनस 81 का पावर माइनस थ्री बाई फोर। बोलिएगा कोई भी मत, मुझे एग्जैक्ट आंसर चाहिए इसका, क्योंकि अब तो मैं बता दिया हूं आपको। 81 का power three by four minus eighty one का पावर माइनस थ्री बाई फोर। बन गया होगा ये, कितना आंसर आया? हाँ ठीक है, सेवन ट्वेंटी एट, सात सौ अट्ठाईस अपॉन में सत्ताईस। जिनको दिक्कत हुई इसका आंसर नोट कर लीजिए, घर पे देखिएगा, मुझे नहीं लग रहा है ऐसे दिक्कत होगी।
अब अगला क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा हुआ है, थर्टी टू का पावर माइनस फोर अपॉन में सिक्सटीन का पावर माइनस फाइव मल्टीप्लाई टू का power seven multiply one upon two का पावर माइनस वन मल्टीप्लाई टू का पावर जीरो। घबराइए मत, आप आराम से बनाइए, पहले आप कोशिश कीजिए। देखिए ना, कोई नहीं कोई नहीं, क्लियर है। टू का पावर एट, तो उसको तोड़ दीजिए, तो टू का पावर एट कितना होता है, टू फिफ्टी सिक्स। एक बार मैं क्लियर करूं कि छोड़ दो। देखिए आप यहाँ ध्यान से देखो ये क्या है, ये तो डिवीजन है, अब ये रूल बताया था डिवीजन है ना, भाग है ना ये, तो डिवीजन में अगर बेस इक्वल होगा तो पावर को क्या करते हैं, माइनस। लेकिन यहाँ बेस इक्वल नहीं है, बेस इक्वल नहीं है तो बेस इक्वल करो, तो आप 32 को क्या लिख सकते हो, टू का पावर फाइव, टू का पावर फाइव थर्टी टू होता है, और फिर यहाँ पे क्या लिख सकते हो, 16 को टू का पावर फोर नहीं लिख सकते हो, तो ये क्या हो गया, टू का पावर माइनस ट्वेंटी, फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो, अब फिर नीचे क्या हो गया, टू का पावर माइनस ट्वेंटी। ये बहुत ईजी क्वेश्चन था, खाली आपको घुमा दिया था हल्का सा। तो ये तो सेम है, ये तो कट गया, तो कितना आ गया ये वन, ये तो पूरा कट के वन आ गया ना, सेम नंबर ऊपर नीचे आ गया तो कट के वन आ गया, तो ये तो हो गया वन, ये हो गया टू का पावर सेवन। तो आप इसको अभी अभी रख लीजिए यहाँ पर, टू का पावर सेवन तक अभी रखना है इसको, ये नहीं कि फट से एक सौ अट्ठाईस हमको आता है तो रख देंगे, ऐसा मत करना, हो सकता है आगे कहीं घटे जुड़े या आगे देखते हैं, नहीं तो लास्ट में तो करना ही करना है आप ही को, ठीक है। इसको लास्ट तक ले जाइए। अब ये क्या हो गया, टू का पावर ऊपर चला जाएगा, वन हो जाएगा, ये तो आपको डरा रहा है, ये तो जीरो है, वन है, कुछ है नहीं। अब क्या आ गया, टू का पावर एट, तो अब इसका आंसर क्या होगा, टू का पावर एट। अब ऑप्शन में देखते हैं तो टू का पावर एट नहीं देकर के वहां दिया रहेगा पाँच सौ बारह, दो सौ छप्पन, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, टू का पावर एट दो सौ छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स। ये सब चीजें बताया था मैं कि टू का पावर टेन तक कितना होता है आपको पता होना चाहिए, वो भी बहुत तेजी से, इस सब के लिए टाइम नहीं रहता है। आ, ये नहीं कैसे मुंडी उठा के आंख मूंद करके से गिन रहे हैं, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन, ये नहीं। क्लियर है, कंप्लीट। अगला नोट कर लीजिए जिनको दिक्कत हुई है, अगला क्वेश्चन बना के देखिए।
यहां तक कोई दिक्कत नहीं ना है, देख लो, अगर जहां दिक्कत हो मुझे आप पूछ लेना, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप ये बना के देखिए, माइनस टू का पावर माइनस टू का पावर माइनस टू, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको हटा देता हूं। इसके ऑप्शंस हैं sixteen minus sixteen, one by sixteen, minus one by sixteen. कुछ के ऑप्शंस मैं इसलिए लिख दिया ना, कुछ के ऑप्शंस बहुत अच्छे हैं इसलिए मैं आपको लिख दिया। घबराइए मत, टिपिकल क्वेश्चन है, अब ध्यान से देखिए, घबराइए मत, घबराएंगे घबरा जाएगा। और रियलाइज भी करते जाइए, ठीक है, अपने लेवल को महसूस कीजिए हमारा क्या लेवल है। घबराना नहीं है, बिल्कुल ही बोल रहा हूँ, घबराना नहीं है। किसी समस्या का समाधान कभी भी चिंता और घबराहट नहीं होती है। समस्या का समाधान एक ही होता है, धैर्य से, उस ठंडे दिमाग से उस चीज को समझना कि हमें क्या कमी है, बस इतना ही। सी, आप लोग मेरे दिल के करीब हो, ये हमेशा ध्यान रखना। गुरुजी के लिए छात्री तो सब कुछ होता है, और आपके दिल में कौन बसता है ये देखना है। मेरे दिल में तो आप बसते हो, आपके दिल में कौन बसता है ये देखना है। सिर्फ प्यार एक ही तरफ से चल रहा है, एक तरफा प्यार चल रहा है, एक दो तरफा प्यार, कहीं मुझे आत्महत्या तो नहीं करना पड़े, नहीं होता एक, एक तरफा प्यार में नस काट लिया, फांसी पे झूल गया, तो ऐसा तो नहीं मुझे करना पड़ेगा ना। मेरे दिल में तो आप हो, अब आपके दिल में कौन है ये देखना है, क्योंकि एक हाथ से कभी ताली नहीं बजती है। क्लियर है, कंप्लीट है, देख लीजिए। और ताली भी जो बजती है, ये ध्यान रखना, ताली बजाने का भी तरीका होता है। सही दिशा में, सही मार्गदर्शन में की गई मेहनत ही रंग लाती है। आप खूब मेहनत कर रहे हैं और आपका गाइडेंस खराब है, आपका दिशा खराब है, डायरेक्शन खराब है, तो आपको तभी नौकरी नहीं लगेगी। ये जानते हैं कि नहीं जानते हैं? अगर किसान को अनाज पैदा करना हो तो फावड़ा कहाँ चलाएगा? खेत में, मिट्टी में। अगर वो चट्टान पे फावड़ा चलाएगा तो क्या वो अनाज पैदा कर पाएगा? तो मेहनत तो बल्कि ज्यादा चट्टान पे ही लगेगी, लेकिन दिशा गलत है, है ना, तो दिशा भी सही होनी चाहिए। तो ताली भी जो है सही से, ताली जानते हैं कैसे बजती है? सही सही ताली, परफेक्ट क्लैपिंग किसे बोलते हैं पता है? ई ई ये सब ताली नहीं होती। ताली जानते हैं परघात क्या होती है? इन पांचों की सेम, इन पांचों की सेम पैरेलल बजनी चाहिए। देखो अब ताली किसे बोलते हैं, ये है ताली, ये और ये पूरा पंच होना चाहिए। ये ताली है, ताली ये नहीं है, ताली क्या है? ये है ताली, ये देखो जैसे लगेगा बॉक्स बज रहा है, बज रहा है बॉक्स। तो ताली सही दिशा में की गई मेहनत, हाँ ताली भी तो सही होनी चाहिए ना। मैं बोल रहा हूं आम, आप लिख रहे हैं इमली, तो सुन नहीं होगा, है ना। और एक जानते हैं ये एक्सरसाइज है ये, अगर आप ताली देखो मेरा हाथ लाल हो गया, देखो ना पिंक टैप हो गया कि नहीं, देखो ना सिद्धू ने। अगर आपको कहा इसमें नस की प्रॉब्लम होती है वेन की, अगर आप ताली कभी, गांव हमारा धर्म बहुत बड़ा है, जानते कि नहीं, गांव घर में लोग राम भजन बोलते रहते हैं, काली दुर्गे राधे श्याम गौरी शंकर सीताराम होता है, ताली बजाना छोड़, पूरी ब्लड सर्कुलेट होता है, ये खराब चीज नहीं है। लेकिन क्या होता है कि अगर आप खराब तरीके से ताली बजाएंगे तो आपका जो वेन का जो प्लेस है वो डिस्प्लेस होगा, कल आपको वेन में प्रॉब्लम आने के, कोई चीज एक्सरसाइज भी अगर गलत तरीके से करोगे तो एक्सरसाइज फायदा कभी नहीं होता है, सही तरीके से ही सब कुछ करना है। आ रही है बात समझ में? हर चीज का एक्सरसाइज भी करते हैं उसका तरीका होता है। कभी जो आप अनुलोम विलोम करते हैं तो अनुलोम विलोम का क्या तरीका है कि आपको ये गर्दन जो है, ये गर्दन है नहीं कितने पे जानते हैं, ये 45 डिग्री है, तो गर्दन को आपको 60 से 70 के बीच में रखना है, ऐसे अनुलोम विलोम किया जाता है, इसे खींचते हैं ना सांस ऐसे। अगर आप अनुलोम विलोम ऐसे करते हो, इसमें क्या होगी, आपको बीमारी फैलेगी, बीमारी घटेगी नहीं। अनुलोम विलोम का तरीका क्या है, एंगल जो वेन जो है वो पैरेलल में घुटना चाहिए। हर चीज का एक तरीका होता है ना। ताली सही नहीं बजाओगे तो गड़बड़ आ जाएगा। दोनों हाथ से ताली बजती है, ताली बजती कैसे आशिक है, अब ऐसे ही कभी ताली बजाना है नहीं, बजाना सड़क के किनारे नहीं बोल रहा, बजाना ध्यान वहां चला गया, नहीं नहीं वो ताली अलग होती है, वो मजबूर ताली होती है, या उनका आप कह लीजिए काम काज है। हाँ छक्के वाली ताली नहीं बजानी। हाँ, वो ताली नहीं। ठीक है, क्लियर है। इसका आंसर जो है वो फर्स्ट ऑप्शन सही है। आप गलत सोचे, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, मैं सिर्फ बोल दिया था कि बहुत आसान है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप देखो ऐसे है ये बहुत इजी, क्योंकि मैं आपको कॉन्सेप्ट बहुत इजी बताया हूं। कॉन्सेप्ट क्या था कि जब किसी नंबर का एक से ज्यादा पावर हो तो सारे पावर्स को क्या करोगे, मल्टीप्लाई। बहुत ही सिंपल सी था, तो इसको आप मल्टीप्लाई कर देते, नहीं मल्टीप्लाई कर देते तो क्या हो जाता है, ये माइनस टू का पावर कितना होता है, minus minus plus two, two जा फोर। अब माइनस टू को फोर बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, प्लस सिक्सटीन ना। इसका मतलब क्या हुआ, माइनस टू, चलो मैं लिख देता हूं, minus two multiply minus two multiply minus two, तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, प्लस सिक्सटीन की माइनस सिक्सटीन, प्लस सिक्सटीन ना। तो आपका आंसर क्या है, फर्स्ट ऑप्शन।
क्लियर है? कंप्लीट। देखो अब अगला क्वेश्चन एक बनाइए, नेक्स्ट एक छोटा सा और क्वेश्चन है। टू का पावर, टू का पावर थ्री का पावर टू डिवीजन टू का पावर थ्री का power two. It's a very very important question, बना के देखिए। मैंने बताया है पिछली क्लास में क्या करना है, इसको कैसे बनाना है, तो बना के देखिए, एग्जैक्ट आंसर बोलिए कितना आएगा आंसर। अब इसमें गड़बड़ी मत कर देना। इसका आंसर कितना आएगा? हाँ, one by eight, very good. अब पहला ऑप्शन रहेगा एट, तो क्या आंसर गलत होगा। इसका आंसर कितना आएगा? वन बाई एट। जिनको दिक्कत हुई आप पिछली क्लास जाके देखो, अपने आप समझ में आएगा। ये दोनों बता सेम डाटा में दिया हूँ। अब अगला question very very important, it's a very very important question, इसको बना के देखिए। ये जो छोटे छोटे क्वेश्चन कभी दिखे ना, सतर्क हो जाना, ये मामूली प्रश्न नहीं है जो अभी आप बना रहे हो। अब बना के देखो तो पता चलेगा। पहले क्वेश्चन ठीक से लिखिए।
वो चार का पावर है ना, माइनस थ्री फोर में।
हम्म? हाँ, फोर का power minus three by two, इसका ये माइनस है पावर का। क्लियर है? कंप्लीट। कितना आया आंसर? वन बाय टू। ठीक है, देख लीजिए। मुझे बनाना है इस क्वेश्चन को, चलो मैं एक बार क्लियर करता हूँ जिनको दिक्कत है। सबसे पहले देखो आप, पहले ना पावर को ठीक करो, क्योंकि पावर क्या है, 256 का पावर क्या है, 4 का power minus three by two. अगर आपको दिक्कत हो तो इसको आप बाहर पहले यहां बना लो, इसको 4 का power minus three by two, power में है ना, तो पहले इसको सॉल्व करो आप। अगर दिक्कत हुई है तो आप पहले इसको कर लीजिए। तो क्या करेंगे, 4 को क्या लिखेंगे, 2 का स्क्वायर। अब पहले से पावर क्या है, माइनस थ्री बाई टू, तो 2 से 2 कैंसिल, तो 2 का पावर कितना हो गया, माइनस थ्री, टू का पावर माइनस थ्री मतलब क्या, वन बाई एट।
हो गया। इसके बदला में आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, 256 का पावर माइनस है और इसको सॉल्व किया तो कितना आया वन बाई एट, तो यहाँ रख दीजिए वन बाई एट। अब मैं आपको रूल भूलना नहीं है, बताया था कि जब भी पावर भिन्न में हो तो नीचे वाला कटेगा जरूर। ये एट कटेगा कहां से, तो यहां से कटेगा। तो आपको तो पता ही है कि टू का पावर एट क्या होता है, 256। जिसको डायरेक्ट लिखो आप, टू का पावर एट क्या होता है 256। आप पहले से पावर क्या है माइनस वन बाई एट। और अगर आपको ये पता नहीं है कि 256 को 2 का पावर 8 लिख सकते हैं तो ये क्वेश्चन नहीं बनेगा आपसे एग्जामिनेशन। और यही चीज कह रहा हूं, कॉम्पिटिटिव बेसिक में सारी चीजें परफेक्शन मोड में होनी चाहिए। कुछ बच्चे वहां तोड़ते रहता है 256, दो से दो एक दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, दो से दो छक्के बारह, दो चौका आठ, दो से बत्तीस हो गया छत्तीस, बत्तीस अच्छा बत्तीस, दो से सोलह। अब देख रहा है अभी भी नहीं पूछा, ये तो कुछ खींचेगा नहीं तो आठ तक जाएगा, तब अंगड़ाई लेता है, गर्दा उड़ा दिया है, तोड़ेंगे इस बार। वो ये नहीं सोच रहा है कि वो माइनस में जाएगा। बनाने का भी फायदा नहीं है ना, तो क्या फायदा है। ये क्या हो गया, एट से एट कैंसिल हो गया, टू का पावर माइनस वन, कितना आ गया आंसर वन बाय टू। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। जितने भी क्वेश्चन अभी आप लिख रहे हो ना, ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, देख लेना। आज की क्लास के स्टार्टिंग के मैंने दो से तीन क्वेश्चन अपने मन से दिए हैं, उसके बाद जितने भी आप क्वेश्चंस लिखे हो सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं आपको। क्लियर है? ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, देख लेना। अगला क्वेश्चन लिखिए, नेक्स्ट। अभी बात यहीं तक नहीं है, अभी रुक क्वेश्चन है और रुक जाइए, लिखाओ ना क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन मैं होमवर्क दे दूंगा सो चलेगा, पहले तो आप ये क्वेश्चन बनाइए, पहले क्वेश्चन आराम से लिखिए। Two forty three, two forty three का पावर जीरो पॉइंट वन थ्री, मैं बोलते हुए जाता हूं, लिख जाइए। मल्टीप्लाई टू फोर्टी थ्री, मल्टीप्लाई टू फोर्टी थ्री का पावर जीरो पॉइंट जीरो सेवन अपॉन में सेवन का पावर जीरो पॉइंट सेवन का power zero point two five, two five है ये, मल्टीप्लाई फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का power zero point zero seven five, forty nine का power zero point zero seven five, multiply three forty three का पावर, मल्टीप्लाई थ्री फोर्टी थ्री का पावर जीरो पॉइंट शायद टू है, जीरो पॉइंट टू है, हाँ जीरो पॉइंट टू है। इसको सॉल्व करना it's a very very important. देखिए बना के, अभी तो बोला हूँ जीरो से उठाऊंगा और टॉप तक ले चलूंगा। इसके बाद आप निश्चिंत रह जाओगे कि इस टॉपिक से अगर किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन बने पूछेगा तो आपसे छूटेगा नहीं। और यही तरीका होता है पढ़ने का।
आप टाइम लीजिए, इसमें मैं टाइम देता हूँ, आप बनाइए। अभी रुक जाइए, उधर फड़ाइए मत, अभी दस पंद्रह मिनट की क्लास बाकी है। आज मैं कहानी भी सुनाने वाला था, लेकिन कल की कहानी, हाँ बेचारा आया ही नहीं, मैं देख रहा हूँ गायब हो गया, बंक मार दिया है। हाँ तो इसलिए अब आज टाइम ही नहीं रहेगा ना, दस पंद्रह दिन मिनट तो अभी क्लास है, कुछ क्वेश्चंस और है अभी। बन गया, क्या बात है, कितना आंसर है? Three by seven, very good. सीखिए, सीखने की चीज है, ये नहीं कि इसको बाहर जाके भाला मार देना। हाँ, ईर्ष्या कभी नहीं करनी है। अगर क्लास में कोई बच्चा इतनी तेजी से बना रहा है तो क्या है इसमें, सीखने की चीज है कि कोई तो बना रहा है, नहीं बनाता तो कितना देखो दसों सेकंड नहीं लगा, बना दिया थ्री बाई सेवन आंसर, सही बोल रहा है, वेरी गुड। ये सीखने की चीज होती है, सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूं आप लोगों को, सीखिए, मन में विनम्रता लाइए, पवित्रता लाइए, ये सीखिए। कोई बना रहा है तो उसका क्या है, कितना मेहनत करता होगा, जो इतना हैवी क्वेश्चन को पांच सेकेंड में बना दिया तो कुछ बात है। ये चीज सीखना है। मैं हमेशा यही सिखाता हूं आप लोगों को, आप में ही सिखाता हूं आपको, कभी ईर्ष्या भावना नहीं रखनी है। थ्री बाय सेवन क्लियर है सबसे, कोई दिक्कत नहीं। ऊपर वाले कितने के टर्म में तोड़ते, थ्री के टर्म में। आपको बताया था टू, टू फोर्टी थ्री को देखते ही क्या लिखोगे, थ्री का पावर फाइव, ये आपको बताया था मैं। यहां पे भी क्या लिखते, थ्री का पावर फाइव, ऊपर में थ्री के टर्म में टूटता और ये सेवन के टर्म में टूटता। ये कितना है, सेवन का क्यूब। ये पूरा बेस सबको सेवन सेवन कर दो, आप पावर को सब ऐड कर दो, ऊपर में सबको बेस थ्री थ्री कर दो, पावर के ऐड कर दो, पूरा पावर वन हो जाएगा, तो आ जाएगा थ्री, या नीचे में क्या जाएगा सेवन। तो था क्वेश्चन में थोड़ी कंप्लीट है, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, देखिए क्वेश्चंस कैसे आते हैं आप देखते जाना। यहाँ पेयर नंबर थ्री है, यहाँ पेयर नंबर थ्री है, वन माइनस नाइनटी वन अपॉन में two one six, two one six. कभी कल ये सिंगल भी पूछ देता है, कभी कल आपको डबल भी ये पूछ देता है। डिवीजन थर्टी सिक्स अपॉन में ट्वेंटी फाइव का power minus one by two multiply five by six का power one, sorry minus one, extremely sorry. Solve करके देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, it's a very very important question. ये है क्वेश्चन, और बना लेंगे आप ये पांच सेकंड में अगर आपका बेसिक कैलकुलेशन अच्छा है तो। पांच सात क्वेश्चंस आप लोगों को और लिखना है, आप घबराना मत, अभी क्वेश्चंस हैं इसके अंदर। अगर कहोगे दो चार होमवर्क के लिए दे दूंगा, कहोगे तो मैं छोड़ दूंगा। हर तरह के क्वेश्चंस आते हैं।
चलो पहले इसका बताइए, इसका आंसर कितना निकाले? Six by five, very good, six by five answer है नीचे वाले का। अब ये देखिए इस क्वेश्चन को बनाइए जो मैं बोर्ड पे लिखा हूँ। सिक्स ट्वेंटी फाइव का power six point two five multiply twenty five का power two point six, six twenty five का power six point seven five multiply five का power one point two. It's a very very important question. देखिए बना, जो आज क्लास छोड़े हैं उसका तो पूरा सत्यानाश हो गया है। हाँ, कम से कम जो क्लास के लिए आए हैं वो कम से कम रियलाइज तो करेंगे ना, ये चीज़ें होती है। कभी कभार सारी चीज़ें बनती ही नहीं है, कभी कभार अपने आप को एहसास भी करते हैं। कितने क्वेश्चंस हुए अभी तक? दस हुआ कि नहीं आज? सत्रह हो गए। ओ आज बातचीत नहीं हुई है क्या? सेवेंटीन हो गए, चलो ठीक है। नहीं आज मैं मूड में ही था कि आज इसको खींचेंगे पूरा। सत्रह क्वेश्चन हो गए, चलिए बहुत बढ़िया। बीस तक जाएगा ही जाएगा, अभी भी तीन चार क्वेश्चन बाकी है, बीस क्रॉस कर जाएगा। अभी तो बोलता हूँ पढ़ाई कीजिए तो ऐसी पढ़ाई कीजिए, परफेक्शनिस्ट बनिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। क्लियर है? कितना आंसर आया? ट्वेंटी फाइव, पच्चीस, yes, twenty five is the right answer. अब मैं एक बार आपको क्लियर कर देता हूँ, जो लोग बनाए होंगे, जो लोग नहीं बनाए उनके लिए भी, सबके लिए है, ठीक है। जो लोग बनाए हो भी देख लो कि बनाए कैसे हो। एक तरीका तो ये है कि इसको हम फाइव के टर्म में तोड़ सकते हैं बेस को। जैसे मान लीजिए इसको भी हम फाइव का पावर फोर लिख देंगे, इसको भी फाइव का पावर फोर लिख देंगे, फाइव का स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि पाँच पाँच का देख रहा है तो फाइव इसको भी, इसको फाइव का पावर फोर देंगे। एक आप डायरेक्ट कर सकते हो, टाइम बचेगा। देखो ये क्वेश्चन वही चीज का रहा है, आप फाइव का पावर फोर करके बना लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन थोड़ा टाइम ज्यादा लग गया आपको, पंद्रह बीस सेकेंड या मतलब आधा मिनट ज्यादा ले जाएगा आपको। अब देखो मैं कैसे करता, देखो बहुत ईजी है, ये मल्टीप्लाई है, ये तो डिवीजन है ना, देखो कितना तेजी से बनेगा, दो सेकेंड का काम है। तो डिवीजन में अगर बेस इक्वल हो तो पावर क्या आ जाता है, माइनस। ये तो बहुत इजी है, 6.25 से 6.75 माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फिफ्टी। ये क्या हो गया, 625 का पावर क्या हो गया, माइनस जीरो पॉइंट फाइव। अब माइनस जीरो पॉइंट फाइव का मतलब क्या, हाफ। ये फिर ऊपर नीचे चला गया, गौर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आपको मैं यहां लिख दिया। अब हम इसको क्या लिख सकते थे, इसको क्या लिख देते, 5 का स्क्वायर, तो कितना होता है छब्बीस दूना बावन, फाइव पॉइंट टू। अब फाइव पॉइंट टू में से वन पॉइंट टू चला गया तो कितना हो गया, 5 का पावर कितना हो गया, ऊपर में 5 का पावर कितना हो गया, 4 हो गया, फोर फाइव का, तो कितना तेजी से हो गया। अब ये हो गया, ये चला जाए क्योंकि ये zero point, zero point two five का मतलब हो गया माइनस हाफ, माइनस हाफ का मतलब जाएगा six point two five, six, छह सौ पच्चीस नीचे में, इसका मतलब क्या हो गया, नीचे में आ गया क्या यहाँ पे पच्चीस, छह सौ पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा, पच्चीस ही होगा ना। हाँ, ये क्या हो गया, 5 का पावर 4, 625। अब 25 का स्क्वायर कितना होता है, 625, तो कितना तेजी से बना, 25 आंसर। आप 5 के पावर 4 से भी तोड़ सकते हैं, लेकिन आप 625 पे तोड़ दीजिए, बेस इक्वल तो दिख रहा है आपको, दिक्कत क्या है, तो थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा, इसमें टाइम आपको बच जाएगा। नोट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, नोट कीजिए बढ़िया से। अगला क्वेश्चन लिखिए, बेहतरीन क्वेश्चन है अगला भी, हटाओ इसको, क्वेश्चन तो नोट कर ही लिए होंगे ना। चलिए लिखिए, टू फोर्टी थ्री, टू फोर्टी थ्री का power n by five, n by five. और देखते जाइए भी कि क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं। इंटू थ्री का पावर, इंटू थ्री का power two n plus one, two n plus one upon में नाइन का पावर एन इंटू थ्री का पावर एन माइनस वन। आपको सॉल्व करना है, ये हटा देता हूं मैं, ठीक है, इसको सॉल्व करना। और देखिए सॉल्व करके इसके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन दे दूं चलिए ऑप्शन क्या एग्जैक्ट बताओ, या आपको नहीं लिखना है तो लिख लीजिए। इसके ऑप्शंस हैं N three N three nine, N three N three nine, इसके ऑप्शंस हैं। देखिए बना के पाँच दस सेकेंड का टाइम लीजिए।
डी, यानी कि लास्ट ऑप्शन, यानी कि नाइन आएगा, नाइन एकदम सही है, वेरी गुड। इसका आंसर कितना है? नाइन, लास्ट ऑप्शन। जिनको दिक्कत हुई अब मुझसे मत बनाई, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बना चुके हैं। आपको देखना है इसमें कुछ था नहीं। इंटू का मतलब क्या होता है? मल्टीप्लाई। आप इसको क्या लिख सकते थे? थ्री का पावर फाइव, बहुत ईजी था, फाइव से फाइव कट जाता, थ्री का पावर एन आ जाता। अब मल्टीप्लाई में बेस इक्वल कर देते, पावर जोड़ देते, फिर नीचे में भी थ्री के टर्म में निकालते, थ्री का पावर ऊपर में कुछ आता, थ्री का पावर नीचे में कुछ आता, फिर बेस इक्वल था। डिवीजन में क्या करते, पावर को माइनस कर दे, पूरा कट पीट का जाता, थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर कितना आ जाएगा आंसर? नाइन आ जाएगा। तो इतना आप काम कर लेना, ठीक है। आप बात को समझ गए, देखो सारी चीजें क्वेश्चंस में वही है घुमा फिरा के, आपको खाली समझ में आना चाहिए, हर टाइप का क्वेश्चन बनाएगा। अब आप एक काम करो, मैं कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क के लिए दे दूं, एक आध क्वेश्चन और आप देखोगे, एक तो जबरदस्त क्वेश्चन है, मैं यहाँ देता हूं, अगर आपसे बनता है तो बनता है, अदरवाइज होमवर्क। देखो एक क्वेश्चन जबरदस्त मुझे दिख गया, लिखो क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन है। टू वन टू का power zero point five, two one two का power zero point five multiply eight forty eight का पावर जीरो पॉइंट फाइव। कमजोर दिल वाले जो छात्र होंगे और अपना धड़कन को ठीक से रखना, नहीं तो पूनम पांडे टाइप निकल मत जाना। फोर का पावर जीरो पॉइंट फाइव, हाँ फोर का पावर जीरो पॉइंट फाइव, हाँ नहीं भरी जवानी में निकल गए तो सो नहीं निकल जाना है। तो मैं भी तो मजाक ही कर रहा हूँ, तो मैं, मैं आपको थोड़ी ऐसी बात कहूंगा <laughs> कि भरी जवानी में निकल जाओ, मैं भी तो मजाक ही कर रहा हूँ कि सोशल मीडिया का जमाना देख लो। फोर का power zero point five, zero point five का पावर फोर। ऐसे एक बार हल्ला उड़ा दिया था, अमिताभ बच्चन मर गया, मैं सुन <laughs> उड़ा दिया था कि नहीं, एक फोटो ऐसे आया अमिताभ बच्चन का दाढ़ी उड़ी मुंह से, उसमें तु, उसमें तुलसी का पत्ता डाला हुआ, हमको अमिताभ बच्चन निकल गया सुबह सुबह, मैं तो भावुक हो गया, रोने लगा, मैं आज खाना नहीं खाऊंगा यार, मेरा तो फैब भाई बिग बी, ठीक है, मिलियन में उसका चला गया शाम होते हुए। फिर बोला कि धोखे से दिया था मैं ये न्यूज <laughs> मुझे किसी ने जानकारी दी थी, उसका पर्सनल पीए, पीए तरीपार है, भाग गया। अमिताभ बच्चन को बेचारा आना पड़ा चौबीस घंटे बाद। भाई मैं जिंदा हूँ, सात फुट का आदमी हूँ, ठीक ठाक हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो पूनम पांडे को भी रहने दीजिए, अभी कल्याणकारी उद्देश्य है उनका, तो ठीक है। <laughs> अगर बन जाए तो बन जाए, अदरवाइज ये होमवर्क के लिए आपका। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको मैं दो चार पांच क्वेश्चन और लिखा दूं होमवर्क के लिए, बताइए। थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बन जाएगा यहीं पे, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, लेकिन है क्वेश्चन बहुत अच्छा, क्योंकि 212 का परफेक्ट स्क्वायर तो नहीं होता है, 0.5 का पावर हाफ हुआ, लेकिन 212 का पावर तो दिमाग लगाओ कुछ ठीक से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। कितना आया है, तैंतीस बिरानवे, सही बोल रहा है, वेरी गुड, तैंतीस बिरानवे, डबल थ्री नाइन टू। अब तो कुछ बचता ही नहीं है, किसी ने तो बना दिया है ना, डबल थ्री नाइन टू, यस। जिनको भी दिक्कत हुई आंसर नोट कर लीजिए, और ये सीखने की चीज़ है। क्लास जो होती है एक शिक्षित परिवार की तरह होता है, इसमें हर तरह के सदस्य होते हैं, तो हम उसी से सीखते हैं। अब आप बताओ मैं इसमें होमवर्क दूं, ऐसे मैंने सारा टाइप जितना था सब करवा दिया है, अगर आप कहो तो मैं होमवर्क दे दूं या छोड़ दूं? छोड़ दें क्योंकि बहुत हो गया, जरूरत नहीं है। क्वेश्चन ज्यादा मत बनाइए, जो क्वेश्चन सीख लिया है ना उसी को बार बार बनाइए, उसी को ज्यादा क्वेश्चन बनाने से मैथ नहीं आता है। पांच ही क्वेश्चन में, बीस क्वेश्चन में, दस क्वेश्चन में पूरा कॉन्सेप्ट समझ जाओ, ऐसे ही बनाता है। एक क्वेश्चन आप और लिख लो क्योंकि एक क्वेश्चन मुझे और अच्छा दिख रहा है। दो क्वेश्चन और लिखो, नहीं तीन क्वेश्चन और लिखो, नहीं चार, पांच। एक क्वेश्चन बहुत अच्छा दिख रहा है मुझे, ये तो लिखाना पड़ेगा, लिखो। कुछ विद्यार्थी सोच रहा होगा आज मती मारी गई थी जो आ गया, <laughs> समझ का समझ कर रहा कब जल्दी छुट्टी हो ना, आज सर फंसा के रखे। <laughs> थ्री का पावर, लेकिन मैं क्या करूं, मैं पहले बोला थ्री का पावर जो आता है वही दूंगा। थ्री का power m plus two, it's a very very important question. Three का power m plus two minus three का पावर एम प्लस वन अपॉन में, अपॉन में थ्री का power m plus four, three का power m plus four plus three का power m plus three. It's a very very important question, देखिए बना के, जबरदस्त क्वेश्चन है। क्वेश्चन कैसे आज क्लास बेहतरीन क्लास हुई है भाई, आज दिल खुश हो गया क्लास लेके। ये होता है क्लास। अब हमारी तो समस्या होती है कि हमको हर चीज पढ़ाना पड़ता है, लेकिन जब क्लास थ्री का, हाँ थ्री का पावर एम प्लस फोर है, ये फोर है, ये क्लास वो अच्छी होती है ना जिसमें क्वेश्चन में आप मान लीजिए हर चीज को तो भाई जीरो से उठाना पड़ता है, लेकिन मजाक असली छात्र को और टीचर को कब आता है जब क्लास टफ हो, हार्ड से हार्ड क्वेश्चन आए, तब ना मजा है। कुछ बच्चे मन ही मन करें हाँ सर आपको मजा लग रहा है, हमसे तो पूछिए हमारे दिल का क्या हाल है।
अब घबराओ मत, बहुत इजी क्वेश्चन है। अब ध्यान से देखो, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, इसका कोई रूल तो है नहीं, माइनस प्लस वाले का रूल तो नहीं है जो पावर को फट से प्लस या माइनस करोगे, तो कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। कितना आएगा? सिक्स बाई सेवन। और एक बार मैं क्लियर कर दूं, क्योंकि जब होमवर्क नहीं ले रहे हैं तो क्लियर करके चलता हूं। देखो आपको क्या करना है इसमें, आप ध्यान देखो, it's a very very important question. इसका आंसर एक बटे अठारह है, आपको देखना है। अब कैसे देखना है देखिए, आप इसको देखो तोड़ो, अब यह ध्यान से देखो, थ्री के power m, it's a very very important question था, ध्यान देखना। थ्री के पावर एम प्लस टू को आप क्या लिख, इसको क्या लिख सकते हो, इसको आप ये लिख सकते हो थ्री का पावर एम मल्टीप्लाई थ्री का पावर टू लिख सकते हो आप, क्योंकि मल्टीप्लाई में अगर बेस इक्वल हो तो पावर को ऐड कर सकते हैं ना। इसको ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। बेसिक मैथ में तोड़ना आना चाहिए, ठीक है। फिर आप इसको क्या लिख सकते हो, फिर इसको क्या लिख सकते हो, थ्री का पावर एम मल्टीप्लाई थ्री का पावर वन। फिर नीचे में भी आप ऐसे इसको क्या, इसको क्या लिख सकते हो, थ्री का पावर एम मल्टीप्लाई थ्री का पावर फोर। फिर इसको क्या लिख सकते हो, थ्री का पावर एम मल्टीप्लाई थ्री का पावर थ्री। अब ऊपर में थ्री का पावर एम और थ्री का पावर एम कॉमन ले लो, तो थ्री का पावर एम कॉमन लोगे तो यहाँ क्या बच जाएगा, थ्री का स्क्वायर, माइनस है तो माइनस, और यहाँ पे क्या बच जाएगा, थ्री का पावर वन। अब नीचे में, फिर नीचे में भी थ्री का पावर एम कॉमन लो, तो फिर यहाँ क्या बच गया, थ्री का पावर फोर, यहाँ थ्री का पावर फोर ही ना बचा, और यहाँ क्या बच गया, थ्री का पावर थ्री। ध्यान से देख रहे हैं ना, हाँ, प्लस थ्री का पावर थ्री। अब थ्री का पावर एम, थ्री का पावर एम कट गया, ठीक है। कभी कल एम से कभी एन से क्वेश्चन बनाता है इस तरह से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, देखना ध्यान से। मैं आपको सारे क्वेश्चंस लिखा दिया हूँ 2022 तक का जितना क्वेश्चन आया हुआ है। तभी तो बोलता हूँ क्लास नोट बेस्ट है, आपको इससे बाहर कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप क्लास नोट बना नहीं पाओगे, इसकी मैं गारंटी देता हूँ, गारंटी देता हूँ, बना नहीं थक जाओगे पढ़ते पढ़ते। मैं इतने क्वेश्चन लिखाता हूँ क्लास में, आपको सात से आठ महीना पढ़ना, बल्कि मैं बोलता हूँ सात से आठ महीना, जाता है नौ से दस महीना, तो आप पढ़ोगे तभी। क्लास नोट बेस्ट है, मैथ और इंग्लिश कुछ भी मैं बुक देता हूँ, पीडीएफ देता हूँ, कोई चीज आप कुछ भी मत करो, पहले क्लास को पढ़ जाओ, जो मैं कह रहा हूँ विश्वास करो। आप विश्वास नहीं करते हो तब तो उसका कोई बात नहीं है, शक में घूमते रह जाओगे। शक की सुई बहुत खराब होती है, कोई भी रिश्ता खराब कर देता है, इसलिए बार बार बनाइए। और इसी को क्या कीजिए, मैं बताया था बुकलेट बना लीजिए, क्वेश्चन एक कॉपी उठाइए जिसमें सौ दो सौ पाँच सौ पेज कितनी मोटी उठाइए, भरेगा वो, और उसमें खाली क्वेश्चन लिखा कीजिए, क्वेश्चन रखा कीजिए। एक क्या है आपके पास क्वेश्चंस विथ सॉल्यूशन, उस क्वेश्चन को खाली बनाइए, क्योंकि आप चार दिन बाद आपको एक भी क्वेश्चन याद नहीं रहेगा कौन कौन क्वेश्चन लिखाया गया था आज से चार दिन पहले। आज से पांच दिन पहले जो क्वेश्चन लिखाया था याद है बताओ तो, इकाई में कौन सा क्वेश्चन लिखाया था यूनिट डिजिट में, एक भी क्वेश्चन नहीं याद होता है। क्वेश्चन कैसे याद होगा?
कॉन्सेप्ट नहीं याद होता है, तरीका नहीं, क्वेश्चन थोड़ी याद हो जाएगा किसी को। मैं दस साल से पढ़ा रहा हूँ तो मुझे तो याद ही नहीं हुआ है, आपको कहाँ से याद हो जाएगा? नहीं, खैर मेरा तो लगभग लगभग सेवेंटी परसेंट तक क्वेश्चन तक याद है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तभी मैं आपको आधा से ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे ही लिख देता हूँ। तो तो प्रैक्टिस है, लेकिन दस साल तक करोगे बुढ़ा जाओगे, विद्यार्थी हो, छात्र तो शिक्षक थोड़ी हो आप। तो आपको क्वेश्चन याद नहीं रहता, उसी क्वेश्चन को बार बार बनाया करो, डाटा वही चेंज करता है, चीजें वही रहती है। अब ये कट गया, कुछ है थोड़ी है, थ्री का स्क्वायर कर दो नाइन, नाइन माइनस थ्री, और थ्री का पावर फोर कितना हो गया एट्टी वन, और थ्री का क्यूब क्या हो गया ट्वेंटी सेवन। अब ये कितना हो गया सिक्स, और ये कितना हो गया एक सौ सात, सात एक आठ, एक सौ आठ, काटो कितना आ जाएगा एक बट्टे। आई बात समझ में, ठीक है। Making mistakes is the foundation of learning something. गलतियां करना मनुष्य का स्वभाव होता है, जो मनुष्य गलती करता है उसका वो स्वभाव होता है, और अगर आप गलतियों को सुधार करते हो तो महान मनुष्य का काम होता है। उसको रियलाइज करके आप सुधारिए, आता है नहीं आता है, कितना लेवल खराब है उसे कोई मायने नहीं रखता है। क्लियर है? देख लो, बहुत हैवी क्लास हो गया आज की। एक आध को तो मुझे तो चलो मैं टेस्ट पे तौर के पूछ दूंगा। चलिए ठीक है, आज की क्लास यही संपन्न होती है। फुल टॉपिक था आपका पूरा कंप्लीट।